Good morning everyone, warm welcome this channel. ये आपका चैनल है। तो आज हम लोग माइक्रोब इन Human Welfare पंद्रह मिनट के अंदर ख़त्म करेंगे। तो अभी तक आप नए हैं इस चैनल पे तो ज़रूर इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। जो ये रेड कलर का बटन है इसे ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप uh, इसमें ऑल सेलेक्ट करिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज जो मैं भी पढ़ाऊँगा, जो भी हैंड रिटन नोट्स होंगे, इससे आपको टेलीग्राम पे आपको इससे इसका नोट्स मिल जाएगा। तो इस टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक देखने को मिल जाएगा, राइट। सो, मैं अनअकैडमी पे हर दिन लाइव पढ़ाता हूँ और uh, इस लाइव का फ़ायदा उठाने के लिए आप सबको अनअकैडमी के साथ जुड़ जाना चाहिए, है ना। डेली सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे, शाम को आठ बजे फुल मॉक टेस्ट रहता है जो एनसीईआरटी पे डिपेंड करता है, बेस्ड है, एम डब्ल्यू एफ, और टी टी एस में पी वाई क्यू रहता है जो इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा अगर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो इंडिया के बेस्ट टीचर से पढ़ना चाहते हैं दो हज़ार तेईस के बैच, तो कोड में Dr S K Singh लगा सकते हैं, हर वर्ड कैपिटल लेटर बिना किसी गैप के साथ। और दो हज़ार चौबीस के भी बैचेस हमारे चल रहे हैं। Microbe in human welfare, right, microbe in human welfare. So microbe like bacteria, many fungi can grow in a nutritive medium for the for the they form of colonies. ये कॉलोनीज बनाती हैं और इसे आप नेकेड आई uh, के थ्रू uh, देख सकते हैं, क्योंकि जब ये ग्रोथ करेंगे depending on the type of growth they can be analyse कि हाँ ये बैक्टीरिया है। Such culture is useful to study the micro organism, और इस कल्चर को माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहेंगे। जब आप सेकेंड ईयर एमबीबीएस में जाएंगे, वहाँ एक सब्जेक्ट है माइक्रोबायोलॉजी, वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा, है ना, वहाँ पे ये देखने को मिलेगा। तो वहाँ पे ये देखने को आपको मिल सकता है। Lactic acid bacteria is a lab bacteria and they grow in a milk converted into the curd. ये, ये मिल्क में ग्रो करता है और इसे कन्वर्ट कर देगा कर्ड में। During the growth lab produce a lactic acid. जैसे हम आ, किसी दूध के अंदर आ, एक थोड़ा सा कर्ड मिलाएंगे तो उस कर्ड के अंदर लैब बैक्टीरिया होते हैं, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। तो ये क्या करेंगे कि जो मिल्क होता है, मिल्क प्रोटीन होता है कैसिन, उसे कोगुलेट कर देते हैं। Converting milk into the curd is also improve the nutrition value, because अगर हम बात करें न्यूट्रिशन वैल्यू की तो मिल्क से ज़्यादा न्यूट्रिशन हमारा कर्ड होता है, because curd contain the vitamin B twelve and this is important for the formation of R B C. इसके कमी के कारण पर्नीशियस एनीमिया हो जाता है और ये क्वेश्चन NEET में भी आया है। For the absorption of vitamin B twelve comment करके बताइएगा कि किस फैक्टर की ज़रूरत पड़ती है।
तो गुदा हुआ आटे को हम ब्रेड बना सकते हैं। Fermentating use in the baker is Saccharomyces cerevisiae. Swiss cheese भी बनता है। स्विस चीज़ में बहुत सारे छोटे छोटे लार्ज होल्स होते हैं and this large holes is due to the production of C O two. Propionibacter, Propionibacterium shermanii भी इसी के अंतर्गत आता है। एक चीज़ होता है, they are right and growing the specific fungi and which then particular flavour, उसके बाद उसमें uh, ऐसा फ्लेवर देखा जाता है, उसके अंदर उसके अंदर फ्लेवर देखा जाता है, राइट। सो अब हम डिस्कस uh, करते हैं microbe in industrial product. Microbe in industrial product, industrial product में देखेंगे तो beverage and antibiotic for the same example, right. और production of industrial scale, production of industrial scale, production of industrial scale, बहुत सारे इंडस्ट्रियल स्केल में भी इसका यूज़ किया जाता है। तो बेवरेज और एंटीबायोटिक और production of industrial scale, production of industrial scale में किया जाता है, right. Beverage and antibiotic are the same example and production of industrial scale. And fermented beverage के बारे में अगर हम बात करें तो there is a production of beverage like wine, beer, whisky, brandy और rum. And uh, for this purpose the same yeast, that is Saccharomyces cerevisiae, is used. Now we have an antibiotic. Antibiotic are the chemical substance which are produced by the same microbe, can kill or retard the growth of other, other microbe, right? They, they kill or retard the growth of the other microbe. तो other microbe के growth को retard कर सकते हैं, right? Uh, other microbe के growth को retard कर सकते हैं, उसी को हम लोग uh, बोलते हैं, uh, उसी को हम लोग बोलते हैं uh, antibiotic. The antibiotic are the chemical substance which are produced, uh, which are produced, uh, which are produced uh, by the some microbes and can retard or kill the growth of the other uh, disease causing microbe. Penicillin was the first antibiotic to be discovered. Penicillin को सबसे पहले discover किया गया है। Alexander Fleming, while working on the Staphylococcus bacteria, once they absorbed the and they they involved culture, और उन्होंने पेनिसिलियम नोटाटम पे पेनिसिलिन डिस्कवर किया है। पेनिसिलिन जो है पेनिसिल पेनिसिल पेनिसिलियम का डिस्कवर डिस्कवरिंग हुआ है और काफ़ी बेहतर माना जाता था उस समय। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बहुत सारे इन्फेक्शंस थे, तो उसको कंट्रोल करने के लिए it full potential are effective antibiotic was establish much later और अर्नस्ट चेन एंड फ्लोरे। तो ये क्वेश्चन आया, चेन एंड फ्लोरे ने इसको प्रॉपरली बताया है कि कैसे क्या होता है। Chemical enzyme and other bioactive molecules के बारे में अगर हम बात करें तो lipase, they are helpful for the removing the oil stain from the laundry. Bottle fresh juice जो होता है इसे क्लियर करने में मदद करता है, and this is because the bottle juice clarify by use of pectinase and proteases.
नेक्स्ट स्ट्रेप्टोकाइनेज, अगर किसी को हार्ट अटैक आता है तो उसके अंदर ब्लॉकेज हो जाता है, तो ब्लॉकेज को ये रिमूव करता है। They are produced by the bacterium Streptococcus, modify the genetic engineering and they use to the clot buster, इसे क्लॉट बस्टर की तरह यूज किया जाता है। Cyclosporin A, they are use for the immunosuppressive agent, ये इम्यूनोसप्रेटिव एजेंट की तरह यूज किया जाता है। Organ transplantation patient, they are produced in the fungus Trichoderma polysporum. Statins, they are produced by the yeast Monascus purpureus. ये सारे डाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोअरिंग एजेंट, जो स्टेटिन्स जो होता है ब्लड के कोलेस्ट्रॉल को कम करता है and they are produce they are produced by the Monascus purpureus, Monascus purpureus. Lowering agent, cholesterol lowering agent है which because they are competitive inhibitor of enzyme responsible for synthesis of cholesterol which is synthesized inside the liver. So microbe in a sewage treatment, the major component of wastewater is human excreta, और uh, they are the two type of treatment. One is called primary treatment, other is called secondary uh, treatment. Secondary treatment को हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट कहते हैं because they are concerned for the, the lot of microbe, aerobic और एनारोबिक। और प्राइमरी सेडिमेंट, प्राइमरी ट्रीटमेंट में दो चीज़ें होती है, sedimentation and filtration. So they involve the physical removal of particles large and small from the sewage through the filtration and sedimentation. All solid that are settled from the primary sludge, primary sludge में उस टैंक के अंदर जो सेटल हो जाएगा एंड सुपरनेंट सोल्यूशन जो बचा होता है जैसे effluent, and they can be transfer into the next tank that is called aeration tank because the, uh, the minute, uh, hole is present on this tank. Effluent from the primary settling tank is taken from the secondary treatment of secondary treatment के लिए चला जाता है। Secondary treatment is also called biological treatment. The primary effluent is passed into the large aeration tank where it is constantly agitated mechanically and air pump into it. अगर एयर पंप होगा तो वहाँ पे एरोबिक बैक्टीरिया का ग्रोथ होगा and this aerobic bacteria is important to remove the toxic substance from the microbe, तो उसे लेस टॉक्सिक बनाएगा। This allow the vigorous growth of useful aerobic microbe into the floc and masses of bacteria associated with the fungal filament from the mesh the structure, mesh of the structure, right? So while the growing this microbe consume the major part of the organic matter of the effluent and this significant reduce the BOD. ये uh, BOD को significantly reduce करता है, that is called bio, biochemical oxygen demand of the effluent. BOD refers to the amount of oxygen would be consumed if all the organic matter of 1 liter of water were oxidized by the bacteria, and that's called BOD. इसी को BOD कहते हैं। BOD जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा एयर पॉल्यूटेंट हो, सॉरी वाटर पॉल्यूटेंट होगा। BOD जितना ज़्यादा घटेगा उतना ज़्यादा वाटर लेस पॉल्यूटेंट होगा। तो once the BOD sewage waste water is reduced significantly, the effluent जो जो बचा हुआ पानी है Then pass into the settling tank where its bacteria, which is called floc, is allowed to sediment, and this sedimentation is called activated sludge. So during the digestion, the bacteria produce a mixture of gases, that is methane, hydrogen sulfide and carbon dioxide, and this gases, uh, form the biogas, which is used the source of fuel and energy, or might be they are inflammate, uh, inflammable, uh, in a rural area. The Ministry of Environment and Forest initiated the Ganga Action Plan and Yamuna Action Plan to save the major river, क्योंकि डायरेक्टली हम रिवर में डालेंगे तो रिवर पॉल्यूटेंट हो जाएगा, वहीं से हम पानी सारा पीते हैं तो ये बहुत हो जाएगा, तो इसे रोकने में मदद किया है। Now the microbe is production of biogas. The methanogen is such a common bacteria, Methanobacterium. This bacteria is commonly found in an anaerobic sludge during the sewage treatment. और उसी, उसी, उसी का इस्तेमाल करके रूरल एरिया में हम बायोगैस का प्रोडक्शन करते हैं। This bacteria is also found in the rumen of the, uh, rumen of the, uh, cattles. Uh, उनमें सेलुलोज का डाइजेशन करता है, उनके डंग से बहुत सारा मेथेनोजन प्रोड्यूस होता है। Lot of cellulosic material present in the food of the cattle are present in the rumen. So this is a concrete tank which is implanted, uh, inside the earth, और ये गैस वगैरह प्रोड्यूस करता है, जहाँ, uh, जो रूरल एरिया है वहाँ पे, uh, खाना बनाने और लाइटिंग में यूज़ किया जाता है। This technique of biogas production was developed in India mainly due to the effort of Indian Agriculture Research Institute and KVIC, uh, Khadi, uh, Khadi Village Industry Commission. Microbe as a biocontrol agent. Biocontrol refers to use a biological method for the controlling the plant disease and pest. Plant disease को अगर कंट्रोल करना है, हम बायोलॉजिकली मेथड को यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। Biological control of pest and disease in agriculture, there is a method is controlling the pest and rely the natural predator rather than the introduction of chemical, because हम केमिकल को यूज़ करेंगे तो हमारा एटमॉस्फेयर पोल्यूशन होगा और वो केमिकल कहीं ना कहीं हमारे शरीर में भी आ सकता है and they lead to the several problem. So very familiar, uh, example, the beetle with the red and black marking, the ladybird and dragonfly are useful to get rid over the aphids and mosquito respectively. The example of microbial biocontrol that can be introduced in order to control the butterfly caterpillar is a bacteria, Thiogenesis, and often written as BT. हम बायोटेक्नोलॉजी में करेंगे। The biological, uh, control being developed for the use in treatment plant disease and the fungus is trichoderma, and trichoderma species are free living and that can be very common in root ecosystem. They are effective in biocontrol agent for the several plant pathogen, and baculovirus is a pathogen that attack the insect and other arthropod. This is very important. Microbe used as a biofertilizer. Biofertilizer are organisms that enrich the nutrient quality of the soil.
अपने सॉइल के क्वालिटी को ये बढ़ाएगा। The main source of biofertilizer are bacteria, fungi and cyanobacteria, and fungi is also known to form a symbiotic association with the plant mycorrhiza. Many members of genus Glomus. Glomus is important for the mycorrhiza. Mycorrhiza is an association of the root of the higher plant and lichen. Cyanobacteria are autotrophic and they are widely distributed in aquatic and terrestrial environment. Mainly they can fix the atmospheric nitrogen. Example, Anabaena, Nostoc, Oscillatoria. In paddy field, ये आया हुआ क्वेश्चन है, cyanobacteria serve as an important biofertilizer. That's all. Thank you so much.